हेलो स्टूडेंट, आप लोगों ने न्यूज़ देख ली है, आपको सब पता भी है। मैं आपको आज ये जो सेशन ले रहा हूँ, ये इस बात पे नहीं रह रहा हूँ कि आईआईटी का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया है या क्या हो गया है। ये सेशन बहुत अलग सेशन है। आपको जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जिस तरह की टेंशन हो रही है, कहीं ना कहीं सेशंस आपको उसमें हेल्प करेगा। सबसे पहले आपने न्यूज़ सुनी होगी कि जेई मेंस नीट की एग्जाम्स फिर से पोस्टपोन्ड हो गई, जो जुलाई में होने वाली थी वो सितंबर में चली गई। उसके बाद जो मेरे पास मैसेज आए या जो बच्चों ने फोन किए, जिनने जिनने मुझसे बात की, सबका एक ही क्वेश्चन है कि सर आगे, जैसे जो बच्चा एनडीए दे रहा है उसका क्वेश्चन है कि सर एनडीए का एग्जाम तो पोस्टपोन नहीं होगा, जो एमसीए दे रहा है वो पूछता है कि एमसीए का तो पोस्टपोन नहीं होगा, जो सीडीएस या जो भी अलग अलग एग्जाम्स हैं, एनी एनी competitive exam, क्या सर इन पे भी इफेक्ट आएगा? तो मेरा ये जो सेशन है आगे के सारे एग्जाम्स को लेकर है कि किस किस एग्जाम्स पे क्या क्या इफेक्ट आएगा और इस इस टफ सिचुएशन में हम क्या करें, इस सिचुएशन को कैसे फेस करें। हर बार अपने आप को तैयार करते हैं कि अब ये एग्जाम होगा और कुछ दिन पंद्रह दिन पहले न्यूज मिलती है हमें कि एग्जाम फिर पोस्टपोन्ड हो गया। सब कुछ पड़ा हुआ है, समझ में नहीं आता पढ़ाई क्या करें, घर में बिल्कुल बंद है। तो ऐसी सिचुएशन को हैंडल कैसे किया जाए? तो जो मैं आपके साथ इस सेशन में डिस्कशन करने वाला हूं, ये डिस्कशन आपके लिए हेल्प करेगा। आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, चाहे आप जेई दे रहे हैं, चाहे आप नीट दे रहे हैं, चाहे फिर आप एनडीए दे रहे हैं, चाहे फिर आप एमसी एंट्रेंस दे रहे हैं, चाहे यूपीएससी दे रहे हैं, चाहे एसएससी दे रहे हैं, चाहे बैंकिंग, हर एक एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको ये सेशन हेल्प करेगा। क्योंकि इस सेशन में मैं आपसे कुछ अलग डिस्कशन करना चाहता हूं, अपने मन की बात आपको बताना चाहता हूं कि ये सब क्यों हो रहा है वो आपको पता है और हम क्यों इन चीजों के लिए मेंटली तैयार नहीं हो रहे हैं। जैसे अभी मेरे पास, क्योंकि impetus gurukul एकेडमी में पॉपुलर कोर्सेज में जैसे आईआईटी, नीट या डिफेंस एंट्रेंस एग्जाम या एमसी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करवाई जाती है। तो अभी सबसे ज्यादा तो क्वेश्चन बच्चों का यही है कि सर जेई और आईआईटी तो पोस्टपोन्ड हो गया, अब क्या एनडीए भी पोस्टपोन्ड होगा, क्या एमसीए भी पोस्टपोन्ड होगा? तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि पहले हम ये समझें कि पोस्टपोन्ड हुआ क्यों और हम इस सिचुएशन को फेस कैसे करेंगे। पोस्टपोन्ड ऑब्वियसली इसलिए हुआ कि आपको दिख रहा है कि कोविड नाइनटीन के खतरे को देखते हुए एग्जाम पोस्टपोन्ड हो रहे हैं। आप सबको पता है कि आज से दो महीने पहले और आज की कंडीशन में हम आज बहुत टफ सिचुएशन में, नंबर ऑफ केसेस इंडिया में पर डे ट्वेंटी थाउजेंड प्लस हो गए, पूरे वर्ल्ड में टू लैक्स प्लस हो गए। और कोई ये इंडिया की अकेली प्रॉब्लम नहीं, पूरे वर्ल्ड की है। कहीं पर भी कुछ ओपन करना, अभी भी जो ओपन हुआ उसमें यह बात ध्यान रखी गई है कि रखी गई है कि गैदरिंग ना हो, पर कोई भी एग्जाम होना, स्कूल भी आपने देखा है, स्कूल कॉलेजेस के लिए भी अधिकतर स्टेट ने बोल दिया कि जुलाई एंड में डिसाइड करेंगे। इस रीजन इज सिंपल कि एक स्कूल में 500 स्टूडेंट है, 1000 स्टूडेंट है, अगर किसी एक को भी बाई चांस हुआ, क्योंकि ये इस कोविड में ऐसा भी है कि कईयों को पता ही नहीं होता कि उनको कोविड की प्रॉब्लम है, कोरोना हो गया, तो अगर वो घर पे ही रहें, क्यों घर पे रखा जा रहा है, थोड़ा समझने की कोशिश करिए कि क्यों आपको घर पे रखा जा रहा है कि इन केस आपको कोई, मान लीजिए इनिशियल स्टेज में, जो भी स्टेज में हो सकता है आपको हो और आप ठीक भी हो जाओ, पर आप जितना पब्लिक गैदरिंग में जाएंगे उन आपका तो जो है वो तो ठीक हो जाएगा, पर पब्लिक को भी हो सकता है और उसमें जो भी वीक होगा उसका डैमेजेस बहुत हो सकता है। तो ऐसे में गवर्नमेंट ये डिसीजन ले ही नहीं सकती। पेरेंट्स भी बच्चों को भेजने से डरेंगे। सपोज एग्जाम मान लीजिए कंडक्ट करवा भी लिया जाए और कुछ बच्चे कोविड के वजह से नहीं दे पाएंगे, तो वो केस लगाएंगे कि हम कोविड के वजह से नहीं दे पाए, हमारी क्या मिस्टेक है। कई बच्चे कोविड के वजह से एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन ट्रांसफर, ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते। तो कैसे पॉसिबल है कि अभी एग्जाम हो? पिछला जब मैंने सेशन लिया था, जब जेई का सेशन हो रहा था, उसमें मैंने यही कहा था, जब जेई की डेट जुलाई आई थी या निमसेट का या एनडीए का, मैंने एक ही वर्ड बोला था कि ये जो डेट है ना, ये डेट इसलिए है कि आप इतने दिन तक शांत रहेंगे। जैसे जब पिछला आईआईटी का डेट आया था तो मैंने बोला था अब एक बात पक्की हो गई कि जुलाई तक आपको उनसे पूछना नहीं पड़ेगा, आपको पूरा जून शांति से पढ़ाई करनी है। अभी उन्होंने बिल्कुल क्लियर कर दिया, जून जुलाई के बाद अगस्त नहीं दिया, सीधा सितंबर पहुंचा दिया। और आपको भी पता है दस दिन पहले एडमिट कार्ड ओपन करना, इसलिए ये न्यूज आनी थी। अगला आपको जो भी कुछ पता चलेगा वो 15 अगस्त के आसपास 100% ये समझ में आ जाएगा कि एग्जाम होगा कि नहीं। और मैं कहता हूं कि वो क्या बोलेंगे छोड़ो, एजुकेशन मिनिस्ट्री आपको खुद दिखेगा। आप न्यूज अगर थोड़ी भी देखते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि कंट्रोल, कंडीशन कंट्रोल में है कि नहीं। अभी एग्जाम कैसे हो सकता है सोचिए, कुछ स्टेट के कुछ सिटी ऐसी भी है जिसमें लॉकडाउन अभी भी कंटिन्यू, स्पेशली अगर हम देखें तो यू महाराष्ट्र में काफी जगह पे है, यूपी में भी कई जगह ऐसी हैं, और अलग अलग स्टेट में, तमिलनाडु में भी अलग अलग स्टेट में ये प्रॉब्लम्स हैं। तो ऐसे में एग्जाम कंडक्ट करना मतलब बच्चों की लाइफ को रिस्क में लेके नहीं किया जा सकता। और केवल एक नहीं, बहुत सारी चीजें हैं जो इससे जुड़ती हैं। इसलिए मैं आपको एक बात बोलूंगा, अब ऐसे में क्या करें। जैसे एनडीए सितंबर में, एमसीए अगस्त में है, और भी एग्जाम्स हैं जो अलग अलग मंथ में। किसी भी एग्जाम का आपको सही मायने में उसके पंद्रह दिन पहले पता चल जाएगा। जैसे आप पूछे मुझसे कि सर एनडीए का क्या होगा, तो मैं बोलूंगा फिफ्टीन अगस्त तक रुक जाओ, अपने आप सिचुएशन क्लियर हो जाएगी। अभी जितने बच्चों के फोन आते हैं मैं यही बोलता हूं कि भैया अभी जब जेई सितंबर में पहुंचा है तो एनडीए भी तो सितंबर में, और ऐसा तो होगा नहीं कि कंट्रोल कंट्रोल में होगी नहीं कंडीशन, धीरे धीरे होगी। तो अगर सितंबर में है तो हमें पंद्रह अगस्त तक पता चल जाएगा। तो आप क्या करें सर, ऐसे में पढ़ने में मन नहीं लगता, बहुत कंफ्यूजन होता है, ये भी समझ में नहीं आता एग्जाम होगा कि नहीं। ये बिल्कुल नॉर्मल, कोई हम सब एक इंसान है, ह्यूमन बीइंग, तो ये सब सिचुएशन तो होनी ही है, इसमें कुछ कोई प्रॉब्लम्स वाली बात नहीं है। कुछ ऐसा नहीं है कि आप ये सिचुएशन को फेस नहीं कर रहे हैं।
एक ही एक टॉपिक को कई बार पढ़ लिया, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी कर लिए, अब क्या करें, व्हाट टू डू नेक्स्ट क्या, ये एक इंपॉर्टेंट है जो मैं आपके साथ इस सेशन में डिस्कस करना चाहता हूं कि अब क्या। तो मैं आपको एक बात बोलूंगा, जैसे आप जिस भी एग्जाम को दे रहे हैं आप अपनी पढ़ाई करते रहिए, उस एग्जाम के 15 डेज पहले आपको ये पता चल जाएगा कि वो एग्जाम होगा कि नहीं, और मैं बोल रहा हूं वो डिक्लेयर करें ना करें आपको खुद भी समझ में आ जाएगा। एक बात। दूसरी बात, ये वो समय है कि आपको अपने आप को हाईली मोटिवेट, एनर्जेटिक रखना है। उसके लिए क्या करें, उसके लिए रोज एक रूल बनाएं कि हमें रोज कम से कम 30 मिनट का या तो योग, योगा करें, रनिंग करें, वॉक करें, कुछ भी कोई ना कोई फिजिकल वर्कआउट जरूर करें, बैडमिंटन खेलें, जो भी पॉसिबल हो अपने घर के आसपास रहते हुए, जिसके लिए ज्यादा नहीं निकलना, जरूर करें। मेडिटेशन करें, रात को खाने के बाद 15 मिनट की वॉक जरूर करें, भले ही घर पे करें। 6 से 7 घंटे की अच्छी नींद लें, विटामिन सी भी लेते रहें, नींबू, संतरे, मौसमी ये सब खाएं। और इन सब के बाद सबसे बड़ी चीज कि खुश रहें। जो होगा सबके लिए एक जैसा होगा, जब भी कभी एग्जाम होगा या नहीं होगा, क्योंकि अभी कई बच्चे तो ये भी पूछते हैं कि सर क्या कैंसिल ही तो नहीं हो जाएगा इस साल, कहीं ऐसा तो नहीं होगा जीरो ईयर हो जाएगा। मैं कह रहा हूं जो भी होगा सबके लिए इक्वली होगा। ऑब्वियसली पेनफुल है कंडीशन, नो डाउट की पेनफुल नहीं है, बिल्कुल पेनफुल है, बट सबके लिए इक्वल होगा और इसका लॉस किसी को नहीं होगा। प्रॉब्लम जब होती है कि कई, मान लीजिए वो बोलते हैं कि चलो ये इस सिटी का बच्चा जेई दे सकता है, इस साल इस सिटी का नहीं देगा, तो फिर मैं मानता कि दुख की बात है। एनडीए का पेपर यहां का बच्चा दे सकता है, यहां का नहीं, तो भी दुख की बात है। पर जब जो सिचुएशन है उस सिचुएशन को इंडिया का हर बच्चा फेस करेगा, वर्ल्ड में भी हर जगह यही हो रहा है। तो ऐसे में हम अपने आप को एक ही बात पर फोकस करें कि अब हम खूब अच्छा पढ़ें, नॉलेज के लिए पढ़ें, खुश रहें, पढ़ लिया है एक नए सिरे से फिर से रिवीजन स्टार्ट करें, फिर से टारगेट डेट को लेके ही चलें और ना ये सोचे कि एग्जाम होगा, ना ये सोचे नहीं होगा। मैं अपना काम करता रहूंगा। यानी मैं अब एक प्रिंसिपल पे आपको बोलूंगा, वर्क करो जो भगवान कृष्ण ने बोला है, कर्म करो, बस कर्म करो, फोकस ऑन योर वर्क, बस नथिंग एल्स। अगर आप दिमाग को ज्यादा जोर देंगे तो प्रॉब्लम होगी। अब प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कर चुके हैं, फिर से नए सिरे से करो, कुछ ना कुछ नई चीजें सीखोगे, कुछ ना कुछ नया सीखोगे ही सीखोगे, कुछ ऐसा सीखोगे जो आपके काम आएगा। घर पे रहते हुए अपने आप को भी इंटरटेन करो और अपने फैमिली मेंबर्स को भी इंटरटेन करो, खुद भी खुश रहो, फैमिली मेंबर्स भी खुश रहें। आप दुखी बैठेंगे, अरे मेरा मन ही नहीं लग रहा पढ़ाई में, समझ में नहीं आ रहा कि अब कब होगा एग्जाम, होगा कि नहीं, कहीं कैंसिल ही ना हो जाए, इतना सब पढ़ाई की है, मेहनत की है, मैंने इतने सालों से उम्मीद लगाई थी, जिस साल की उस साल ऐसा हो गया।
मैं आपको बोलूँगा कि हम सब लोग चाहे तो इसको मान लें कि ये बैड ईयर है, पर मैं बोलूँगा यही हमारी लाइफ का सबसे अच्छा ईयर मान लें, क्योंकि ये इस ईयर में जितनी प्रॉब्लम्स हैं मुझे नहीं लगता कि शायद कभी पीछे के किसी सालों में किसी बच्चे को आई होंगी और ना भगवान करे आगे कभी आए। पर अगर आप इस साल की सारी सब सिचुएशन, सब टफ से टफ सिचुएशन को फेस कर गए तो आने वाले सालों में जो आपको सिचुएशन मिलने वाली है इससे ज्यादा टफ नहीं मिलेंगे। यानी अगर हम इस समय जीत गए तो पक्की बात है कि फिर आगे जीवन भर हमें कोई नहीं हरा सकता, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं। आप देखें दुनिया की हर वो कंट्री या हर वो सिटी या हर वो स्टेट सबसे हाईएस्ट डेवलप है जहां पर सबसे ज्यादा प्रॉब्लम है। मैं हमेशा बोलता हूं कि जापान एक ऐसी सिटी कंट्री है जहां पर कभी भी भूकंप आता है, कभी भी तबाही हो जाती है, पर वहां के लोगों को मिट के गिर के उठाना आता है। गुजरात को देखिए कितनी प्रॉब्लम्स होती रहती है, फिर भी सबसे डेवलप स्टेट हो गया वो। रीजन, जब प्रॉब्लम्स आती हैं तो हम बहुत कुछ नया सीखते हैं, बहुत कुछ नया करते हैं। ये जो सिचुएशन आई है कोरोना के वजह से, इसे एक आप अपने लिए जीवन में एक मान लीजिए कि ये टफेस्ट सिचुएशन आपने फेस करी है। हम सब ने, मतलब आपको भी पता है कि इसके पहले जो हुआ था वो हंड्रेड ईयर पहले, वो कोई आज उस जनरेशन का कोई होए नहीं, और अगर होगा भी तो उसकी एज कितनी होगी आप जानते हैं। तो ये जो सिचुएशन हम फेस कर रहे हैं ये टफेस्ट सिचुएशन है। इस सिचुएशन में रियलिस्टिक बात बोलूं, अपने आप को इवन बनाए रखना, अपने आप को खुश रखना, अपने आप को बैलेंस रखना काफी मुश्किल है, क्योंकि बहुत मोनोटोनस लाइफ है। नो डाउट, नो डाउट कि लाइफ बहुत मोनोटोनस है, क्योंकि हम बहुत कम जगह पे कैद हैं। हम घर में कैद हो गए, ना हम कहीं घर से बाहर निकल पाते हैं ज्यादा, ना हम ज्यादा लोगों से मिल पाते हैं, ना ज्यादा हम ड्राइव पे जा सकते हैं, ना हम होटलिंग कर सकते हैं। यानी हर एक चीज पर कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शन है, और वो आपकी सेफ्टी के लिए ही है। ऐसा भी नहीं कि इसके पीछे रीजन क्या है, इसके पीछे रीजन आपको पता है। तो मैं आपको बोलूंगा कि ये एक सिचुएशन को आप आजा चैलेंज लें कि मैं इस सिचुएशन में अपना लाइफ का सबसे बेस्ट देने वाला हूं। ये आप अपनी लाइफ का एक चैलेंज जैसा एक्सेप्ट करें कि ये मेरी लाइन, लाइन, लाइफ का बेस्ट चैलेंज है। इस चैलेंज को मैं फेस करूंगा और ऐसे फेस करूंगा, इस ढंग से निकालूंगा कि ना केवल मैं, मैं अपने परिवार को भी निकाल लूंगा, अपनी सोसाइटी को भी निकाल लूंगा, और वो उन सभी रूल्स को फॉलो करूंगा जो करना चाहिए। तो आप सब बच्चों को मैं लास्ट यही बोलना चाहूंगा कि एग्जाम्स को लेके ज्यादा पैनिक ना हो, पढ़ाई करिए। सिक्स टू एट आवर का जो रूटीन टाइम टेबल है उसके अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई करिए शांति से, डाइवर्ट मत होइए, निगेटिव थॉट्स दिमाग में मत लाइए, क्योंकि निगेटिव थॉट्स ही आपको कहीं ना कहीं पीछे कर रहे हैं।
केवल अच्छा और पॉजिटिव सोचिए, जो होगा सबके साथ होगा, हर एक सिचुएशन को फेस करेंगे। अभी ये जो साल है, ये साल हमें अपने आप को सेव करना है, अपनी फैमिली को सेव करना है। ये साल कम अचीव भी हुआ तो भी चलेगा, पर आने वाले सालों में मैं बहुत अचीव कर लूंगा। और इस टफ सिचुएशन में भी हो सकता है मैं अपने जीवन का बेस्ट कर जाऊं। ये बेस्ट वर्ड अगर आपने दिमाग में बिठा लिया तो मैं बिल्कुल श्योर हूं कि आप शायद लाइफ में बहुत आगे निकल जाएंगे। ये जो समय है इसको आपको कैसे प्रॉफिट में बदलना है ये सोचना है। इस टफ सिचुएशन में कैसे आपको इवन रहना है ये सोचना है। हर एक इंसान अलग-अलग लेवल पे होता है, अलग-अलग सोचता है, पर कहीं ना कहीं थॉट प्रोसेस ही दिमाग को सही करते हैं। तो एक पॉजिटिव टॉनिक, टॉनिक दीजिए अपने ब्रेन को और पढ़ते रहिए, खुश रहिए। एग्जाम पोस्टपोन वगैरह को लेके चिंता छोड़ दीजिए। जब होगा, अब मैं बोलूंगा आपको, आज मैं अगर सही बोलूं तो मैं बोलूंगा जब भी होगा दे देंगे। आप तो कल बोलोगे तो कल भी ले लो, छह महीने बाद बोलोगे छह महीने बाद, तीन महीने बाद बोलो तीन महीने बाद, जब लेना ले लो। बट मैं हर एक सिचुएशन के लिए तैयार हूं। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से कि एग्जाम कब होगा। मुझे बस एक काम करना है कि मैं अपने आप को हर परिस्थिति में इवन बनाए रखूं, हर कंडीशन में पढ़ूं, हर कंडीशन पे फोकस रहूं, अपने फोकस को डाइवर्ट ना होने दूं। बस ये एक थॉट रखिए, आपको सेशंस ऐसे मिलते रहेंगे। अभी मैं सेशंस कुछ रुका ही इसलिए था, फिर से आपको नेक्स्ट वीक के बाद फिर से कुछ सेशंस मिलेंगे और अच्छे सेशंस मिलेंगे, वो हेल्प करेंगे। Thank you and all the best.